यह संस्ता है CDRI, Coalition for Disaster Resilient Infrastructure, भारत की इस पहल में ब्रिटेन हमारा प्रमुख साथी बना है और आज दुनिया के 35 देश इस से जूड़ चुके हैं, दुनिया के अलग-अलग देशों के बीच में, सेनाओं के बीच में हमने Joint Military Exercise बहुत देखी है, पुरानी परम्परा है, उसकी चर्चा भी होती है, लेकिन भारत ने पहली बार, डिजास्टर मेनेजमेंट के लिए Joint Drill की परम्परा शुरू की है, कई देशों में मुश्किल समय में हमारी डिजास्टर मेनेजमेंट से जूड़ी एजेंसियों ने अपनी सेवाएं दी हैं, मानवता के प्रती अपने कर्तब्य का निर्भा किया है, जब नेपाल में भुकम पाया, इतनी बड़ी तबाही मची, तो भारत एक मित्र देश के रुप में, उस दुख को माटनले के लिए जराबी देरी नहीं की थी, हमारे NDRF के जमान वहां तुरंट पहुँच गए थे डिजास्टर मानेजमेंट का भारत का अनुबव सिर्फ हमारे लिए नहीं, बलकि पूरी मानवता के लिए हैं, आप सभी को याद होगा, 2017 में भारत ने साउथ एशिया जीयो स्टेशनरी, कॉम्मिनिकेशन सेटिलाइट को लांच किया था, बेधर और कॉम्मिनिशन के छेत स्वतंतर में उसका लाब हमारे दक्षिन एश्या के मित्र जिश्कों मिल रहा है, साथियों, परिस्तित्या कैसे भी हो, अगर हम में होसला है, तो हम आपदा को भी आवसर में बदल सकते हैं, यही संदेश नेताजी ने हमें आजहाजी की लड़ाई के दोरान दिया था, ने भी स्वतंत्र भारत के सपने का विश्वास मत खोना, दुनिया की कोई ताकत नहीं है, जो भारत को जगजोर सके, आज हमारे सामने आजहाज भारत के सपनों को पूरा करने के लक्ष है, हमारे सामने आजहाजी के सोवे साल से पहले, पेंटी फोर्टी सेवन के पहले, नए भारत के निर्मान का लक्ष है, और नेताजी को देश पर जो विश्वास था, जो भाव नेताजी के दिल में उभरते थे, और उनकी भावों के खारण में कह सकता हूँ, कि दुनिया की कोई थाकत नहीं है, जो भारत को इस लक्ष तक पहुंचने से रोक सके,